Clean and filter oxygen कौन नहीं चाहता, पर आजकल पोल्यूशन, बैक्टीरिया, वायरस, इन सभी के बारे में तो आप अच्छी तरह से जानते ही होंगे और शायद इसीलिए आप ये वीडियो देख रहे हैं। तो अगर आप भी एक अच्छा Air purifier कंसीडर करना चाहते हैं तो आपको ये वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए। हमारी टीम ने तीन बहुत ही अच्छे Air purifier सेलेक्ट किए हैं और काफ़ी सारे फैक्टर्स को ध्यान में रखा है, जैसे कि फिल्टर्स क्वालिटी, नॉइज़ लेवल और साथ ही C D R value etcetera. तो यूज़फुल वीडियो है, देखते रहिए। और एक छोटी सी बात न्यू व्यूवर्स के लिए कि हम इस चैनल पर किसी भी ब्रांड को स्पॉन्सर नहीं करते हैं ताकि हम आप तक ट्रस्टेड कंटेंट पहुंचा पाएँ। तो आप भी हमें सपोर्ट कर सकते हैं ताकि हम फ्यूचर में भी ऐसी ही वीडियोस आपके लिए लाते रहें। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारी इस लिस्ट में नंबर वन पर है एम आई की तरफ से आने वाला ये Air purifier और इसमें काफ़ी एडवांस फीचर्स दिए गए हैं। और इसे हमने नंबर वन पर क्यों रखा है चलिए बताता हूँ। बात करते हैं इसके फीचर्स की, तो जैसा कि मैंने कहा कि इसमें काफ़ी एडवांस फीचर्स है। इसे आप एप्लीकेशन के थ्रू कंट्रोल कर सकते हैं, मतलब कि आप अपने स्मार्टफोन से भी अपने Air purifier को कंट्रोल कर सकते हैं और साथ ही वॉइस असिस्टेंट का भी सपोर्ट है। आप गूगल असिस्टेंट या फिर एलेक्सा के थ्रू भी इसे कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये एक बहुत ही अच्छा फीचर है जो कि इस Air purifier को एक स्मार्ट Air purifier बना देता है। इसी के साथ ये एक छोटी सी डिस्प्ले के साथ आता है। इसकी डिस्प्ले में आप टेम्परेचर चेक कर सकते हैं, ह्यूमिडिटी चेक कर सकते हैं, वाईफाई कनेक्शन देख सकते हैं और वर्किंग मोड देख सकते हैं, किस मोड पर आप फ़िलहाल अपना Air purifier यूज़ कर रहे हैं। इसके अलावा आप इसका डिज़ाइन देख सकते हैं, चारों ही तरफ से ये एयर ले पाएगा और तीन फिल्टर्स इसमें लगे होंगे। कवरेज एरिया की अगर बात करें कि आप इसे कितने बड़े रूम के लिए यूज़ कर सकते हैं, तो कंपनी की तरफ से जो इसका कवरेज एरिया बताया जा रहा है वो है अप टू 484 स्क्वायर फीट्स। मतलब कि आप ज़्यादा से ज़्यादा 484 स्क्वायर फीट तक के रूम के लिए इसे यूज़ कर सकते हैं। बट अगर मैं आपको अंदर की बात बताऊं तो आप ज़्यादा से ज़्यादा इसे 400 स्क्वायर फीट तक के रूम के लिए ही यूज़ कर सकते हैं। Up to 480 square feet area is sufficient for this air purifier. इसके अलावा अगर C A D R value की बात करें जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसकी C A D R value company की तरफ से बताई जा रही है 380 cubic metre per hour, but इसकी C A D R value 320 to 350 तक ही रहेगी। इसके अलावा इसका पावर कंजप्शन रहेगा 38 वाट्स, जो कि अदर Air purifier से थोड़ा कम है। वैसे पावर कंजप्शन डिपेंड करता है कि आप किस मोड पर उसे यूज़ कर रहे हैं। इसके अलावा इसमें नॉइज़ भी कम दी गई है। वैसे जितने भी एयर प्यूरीफायर्स हमने आपके लिए सिलेक्ट किए हैं उन सभी में नॉइज़ कम दी गई है, क्योंकि हमें पता है कि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि Air purifier की नॉइज़ कम होनी चाहिए, क्योंकि हमें पता है कि शायद जब आप रात को सो रहे होंगे सी ओ टू का लेवल भी ज़्यादा होगा, और जब आप अगर अपना Air purifier यूज़ करते हैं और वो ज़्यादा नॉइज़ करता है तो शायद आप उसको थोड़े ही दिन में घर से बाहर फेंक दें।
इसलिए हमने पहले ही जिन Air purifiers की नॉइज़ कम थी वही सिलेक्ट किए हैं। इसके अलावा ये लाइट वेट है, इसका वेट है ओनली 4.8 किलोग्राम और इसमें फ़िल्टर इंडिकेटर भी दिया गया है। फ़िल्टर इंडिकेटर का बेनिफिट क्या होता है कि जैसे ही फ़िल्टर की लाइफ ख़त्म हो जाती है या ख़त्म होने वाली होती है तो उस वक्त Air purifier आपको इंडिकेट कर देता है कि अब आपको अपना फ़िल्टर चेंज करना है। वैसे आपको लगभग एक से डेढ़ साल में फ़िल्टर चेंज करना होता है। इनके जो फ़िल्टर्स हैं उनकी प्राइस होती है लगभग ढाई हज़ार से तीन हज़ार, बट ये प्राइस पर्टिकुलर ब्रांड के अकॉर्डिंग फ्लक्चुएट होती रहती है। तो आप देख लीजिएगा, दो पाँच सौ रुपये का डिफरेंस आता है। मान लीजिए साल भर बाद आपको फ़िल्टर चेंज करना है, आपको एक ब्रांड का फ़िल्टर मिलेगा लगभग पच्चीस सौ रुपये का, और वहीं आप दूसरे ब्रांड का फ़िल्टर देखेंगे तो वो शायद आपको अट्ठाईस सौ या तीन हज़ार का मिले। तो हर ब्रांड के फ़िल्टर्स के बीच में ये थोड़ा बहुत प्राइस का डिफरेंस रहता है। और सबसे इम्पोर्टेंट प्राइस, इसकी प्राइस है approx ten thousand rupees. So guys, इतने सारे फीचर्स के साथ ओनली टेन थाउजेंड रुपीज़ की प्राइस सही है बॉस। बट मैं आपको बता दूं कि इनकी ऑनलाइन प्राइजेस फ्लक्चुएट होती रहती है, कम या ज़्यादा हो जाती है। तो आप जब भी वीडियो देख रहे हों तो हमने अमेज़ोन के जो बेस्ट सेलर्स हैं उनके लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं, आप वहां से इजीली इन्हें चेक कर सकते हैं, इनके फीचर्स चेक कर सकते हैं और इजीली वहां से परचेज़ भी कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं प्रोज एंड कॉन्स की। प्रोज की अगर बात करें तो काफ़ी एडवांस फीचर्स इसमें दिए गए हैं। आप इसे एप्लीकेशन के थ्रू कंट्रोल कर सकते हैं, वॉइस के थ्रू कंट्रोल कर सकते हैं। और सबसे अच्छी चीज़ कि ये वैल्यू फॉर मनी है, इसकी प्राइस कम है और फीचर्स काफ़ी अच्छे हैं। वैसे आपने भी देखा होगा, मैंने भी देखा है कि एम आई के जो प्रोडक्ट्स होते हैं उनकी प्राइस थोड़ी सी कम होती है, ड्यूरेबिलिटी ठीक ठाक मिल जाती है, तो अच्छा Air purifier है, आप इसे कंसीडर कर सकते हैं। अब सेकेंड Air purifier आता है Philips की तरफ से और इसकी प्राइस है अप्रोक्स सेवनटीन थाउजेंड रुपीज़ और ये एक 2020 का मॉडल है। काफ़ी सारे एडवांस फीचर्स इसमें डाले गए हैं। इसमें जो सबसे अच्छा फीचर है वो है ऑटो प्यूरिफिकेशन का। ये ऑटोमेटिकली आपके रूम की एयर क्वालिटी को डिटेक्ट कर लेगा और ऑटोमेटिकली आपको फ़िल्टर एयर प्रोवाइड करवा पाएगा। और सिर्फ इतना ही नहीं, इसमें नॉर्मल से थोड़े एक्स्ट्रा मोड्स भी दिए गए हैं। फ़िल्टर इंडिकेटर भी लगाया गया है, डिजिटल डिस्प्ले का भी इसमें यूज़ किया गया है और इसकी सी डी आर वैल्यू रहेगी approx 350 cubic metre per hour. और इसमें भी वाईफाई इनबिल्ट है, आप इसे अपने मोबाइल से भी कंट्रोल कर सकते हैं और अपनी वॉइस से भी कंट्रोल कर सकते हैं। और इसका वेट आप यहाँ पर देख सकते हैं। प्रोज एंड कॉन्स की अगर बात करें तो इसमें भी काफ़ी एडवांस फीचर्स दिए गए हैं। सी डी आर वैल्यू काफ़ी अच्छी है, ऑटो प्यूरिफिकेशन का फीचर भी दिया गया है और साथ ही एक्स्ट्रा मोड्स भी मिल जाते हैं।
और वाईफाई का सपोर्ट तो है ही, तो आप इजीली मोबाइल और वॉइस से भी कंट्रोल कर पाएंगे। और यहीं अगर बात की जाए कॉन्स की, तो ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव है। अदरवाइज़ काफ़ी अच्छा Air purifier है, आप इसे कंसिडर कर सकते हैं क्योंकि इसके ऊपर Philips की ब्रांडिंग है। Philips एक पॉपुलर ब्रांड है, तो इस वजह से भी इसकी थोड़ी प्राइस ज़्यादा है। चलिए अब थर्ड Air purifier देख लेते हैं। But guys, if you have any question about the air purifiers, so you can ask your questions in the comment box और Instagram. So the last air purifier is coming from Coway and its price is approx 15,000 rupees. वैसे ये भी एक काफ़ी अच्छा Air purifier है, बट हमने इसको थर्ड नंबर पर क्यों रखा है चलिए बताता हूँ। फीचर्स की अगर बात करें तो इसका काफ़ी स्लिम डिज़ाइन है कि सी ए डी आर वैल्यू है 300 क्यूबिक मीटर पर आवर। तो सी ए डी आर वैल्यू थोड़ी सी कम है, बट एक चीज़ इसमें बहुत ही अच्छी दी गई है, वो है इसके फ़िल्टर्स। जी हाँ, जो कि सबसे मेन है और इसमें वही सबसे अच्छे हैं। मतलब कि इसके फ़िल्टर्स की जो क्वालिटी है काफ़ी अच्छी है और इसी के साथ इसमें एक एक्स्ट्रा फ़िल्टर भी ऐड किया गया है, ग्रीन हेपा फ़िल्टर इसमें ऐड किया गया है, जो कि एयर को और भी अच्छे से फ़िल्टर कर पाएगा। तो फ़िल्टर एयर आपको इस Air purifier में थोड़ी सी अच्छी मिल पाएगी। इसके अलावा इसमें भी फ़िल्टर चेंज इंडिकेटर रहेगा। प्रोज एंड कॉन्स की अगर बात करें तो इसके फ़िल्टर्स की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और जैसा कि मैंने बताया कि इसमें ग्रीन हेपा फ़िल्टर भी यूज़ किया गया है और साथ ही इसकी जो नॉइज़ रहेगी वो अदर Air purifier से थोड़ी सी और कम रहेगी। बट जहाँ प्रोज है वहाँ कॉन्स भी है। इस, इसकी सी ए डी आर वैल्यू थोड़ी सी कम है और इसी के साथ इसमें कोई एडवांस फीचर्स नहीं दिए गए हैं, जैसे कि वाईफाई इनबिल्ट नहीं है, आप इसे एप्लीकेशन के थ्रू कंट्रोल नहीं कर सकते, आप इसे वॉइस के थ्रू कंट्रोल नहीं कर सकते, आपको इसके साथ रिमोट भी नहीं दिया जाएगा। थोड़ी सी इंसल्ट आपको यहाँ पर फील हो सकती है क्योंकि इसकी प्राइस भी थोड़ी सी ज़्यादा है अगर हम कंपेयर करें इसे एम आई से। बट गाइस ओवरऑल जो मेन काम होता है Air purifier का, तो मेन काम तो यही होता है कि एयर फिल्टर अच्छे से हो पाए। तो एयर फिल्टर करने के मामले में it is very best, but हाँ जो ये छोटे मोटे एडवांस फीचर्स है वो आपको इसमें नहीं मिलेंगे। चलिए अब मैं लास्ट में आपको अपना सजेशन देता हूँ कि अगर आपको बेस्ट बजट Air purifier चाहिए तो फिर आप एम आई को कंसीडर कर सकते हैं। और अगर आपका बजट थोड़ा सा ज़्यादा है और आपको थोड़े से एडवांस फीचर्स और चाहिए तो फिर आप Philips के साथ जा सकते हैं। और इसके अलावा अगर आपको एडवांस फीचर्स नहीं चाहिए, आपको नॉर्मली एयर फिल्टर करना है, तो फिर आप Coway के साथ जा सकते हैं। और एयर फिल्टर की जो क्वालिटी है वो थोड़ी सी अच्छी आपको Coway में मिल पाएगी। वैसे फ़िल्टर क्वालिटी तीनों में ही अच्छी है, तीनों में ही आपको फिल्टर्ड एयर मिल पाएगी।
बट थोड़ी सी अच्छी मैं कहूँगा कि आपको कोवे में मिल पाएगी। तो चलिए हमने आपको तीनों ही Air purifiers के बारे में बता दिया है। आपको जो भी Air purifier अच्छा लगा हो वो आप कमेंट में औरों से भी शेयर कर सकते हैं, और अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट में इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। चलिए अब बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए।